हेलो फ्रेंड्स, आज हम मानचित्र में प्रमुख मरुस्थल, खाड़ी तथा जल डमरू मध्य के बारे में जानेंगे जो परीक्षा में पूछे जाएंगे। हाँ, आपको सभी प्रश्नों को ध्यान से देखना और समझना है। तो आइए शुरू करते हैं और देखते हैं मानचित्र संबंधी प्रश्न जो परीक्षा में पूछे जाएंगे। सबसे पहले हम बात करते हैं प्रमुख मरुस्थल Desert के बारे में। तो प्रमुख Desert हैं वो कौन कौन से हैं? तो मोजे Desert यानी मोजे मरुस्थल। तो मोजे मरुस्थल है ये कहाँ पर है? तो ये आपको यहाँ ये जो ये दिखाया गया है ये है, और यह गर्म मरुस्थल है। कौन सा? हॉट मरुस्थल, गर्म मरुस्थल है। यह कहाँ पर है? तो यह संयुक्त राज्य अमेरिका में है। यह दक्षिण तथा मध्य कैलिफोर्निया, दक्षिण तथा मध्य कैलिफोर्निया, नेवाडा, यूटा और एरिजोना तक फैला हुआ है। यह कैसा है? यह एक गर्म हॉट Desert है, गर्म रेगिस्तान है। और इसके क्षेत्रफल की बात करें तो यह इक्यासी हज़ार वर्ग किलोमीटर यानी इकतीस हज़ार वर्ग मील में फैला हुआ है। अब हम बात करते हैं सहारा मरुस्थल की। तो सहारा मरुस्थल है वो कहाँ पर है? तो सहारा मरुस्थल विश्व का सबसे बड़ा गर्म मरुस्थल है। यह 92 लाख वर्ग किलोमीटर में फैला हुआ है और यह पूरे अफ्रीका महाद्वीप में स्थित है। नेक्स्ट बात करते हैं हम थार का मरुस्थल। थार यह भारत में सबसे बड़ा मरुस्थल है। भारत के राजस्थान में सबसे ज़्यादा क्षेत्र में यह फैला हुआ है। इसका क्षेत्रफल दो लाख अड़तीस हज़ार दो सौ चौवन वर्ग किलोमीटर है। इसका 85% भारत में और 15% पंद्रह प्रतिशत भाग कहाँ पर है? पाकिस्तान में। यह है कौन सा? ये थार रेगिस्तान, ये थार मरुस्थल है ये। अब हम बात करते हैं गोबी का मरुस्थल। तो जो गोबी का मरुस्थल है यह कैसा मरुस्थल है? यह ठंडा मरुस्थल है। कैसा है ये? ठंडा है। गोबी दुनिया के ठंडे रेगिस्तानों में से एक है। यहाँ का तापमान जीरो डिग्री से माइनस फोर्टी डिग्री सेल्सियस तक नीचे चले जाता है। यह एशिया महाद्वीप में स्थित है और यह मंगोलिया और चीन में फैला हुआ है। इसका ज़्यादा हिस्सा मंगोलिया और चीन में है। अब हम बात करते हैं ग्रेट विक्टोरिया मरुस्थल की। तो ग्रेट विक्टोरिया मरुस्थल है ये कहाँ पर है? तो ग्रेट विक्टोरिया ये भी एक हॉट मरुस्थल है और यह ऑस्ट्रेलिया में स्थित है। इसका क्षेत्रफल चार लाख बाईस हज़ार चार सौ छियासठ वर्ग किलोमीटर है। किसका? ग्रेट विक्टोरिया का।
और अब बात करते हैं हम पेंटागोनिया मरुस्थल। पेंटागोनिया मरुस्थल है, ये कैसा है? ये भी कोल्ड है। कैसा है? ठंडा रेगिस्तान है, ठंडा मरुस्थल है ये। यह अर्जेंटीना का सबसे बड़ा रेगिस्तान है और दुनिया का आठवां रेगिस्तान है। इसका क्षेत्रफल पाँच लाख बहत्तर हज़ार आठ सौ तिरासी वर्ग किलोमीटर है। तो आपको समझ में आया, ये है मोजे, ये कैसा है? ये हॉट है यानी गर्म मरुस्थल है। ये सहारा, ये भी गर्म मरुस्थल है। सहारा दुनिया का सबसे बड़ा मरुस्थल है। थार, ये राजस्थान इंडिया में सबसे बड़ा, राजस्थान में सबसे बड़ा है मरुस्थल है, ये भी हॉट Desert है। गोबी, गोबी है, ये कैसा है? यह कोल्ड यानी शीत मरुस्थल है ये। उसके बाद में ग्रेट विक्टोरिया है, ग्रेट विक्टोरिया है ये, तो ग्रेट विक्टोरिया ये कैसा है? ये हॉट Desert है और ये कहाँ पर है? ये ऑस्ट्रेलिया में स्थित है। और पेंटागोनिया, पेंटागोनिया ये है, तो ये है कहाँ पर है? तो ये अर्जेंटीना में है और ये भी कैसा है? ठंडा। तो ठंडा कौन कौन सा है? एक तो गोबी का और एक पेंटागोनिया, ये दो मरुस्थल हैं, ये ठंडे हैं। बाकी तीन चार जो है आपका ये गर्म मरुस्थल है। अब हम आगे बात करते हैं कुछ प्रमुख रण, खाड़ियाँ और जल डमरू मध्य कौन कौन से हैं उनके बारे में। तो सबसे पहले हम बात कर लेते हैं कच्छ का रण। तो यह कच्छ का रण कहाँ है? तो ये ये यहाँ पर स्थित है और ये क्या है? ये इंडिया का गुजरात है। गुजरात राज्य के कच्छ जिले में एक नमकीन यानी नमक वाला दलदली वीरान स्थल है और इसका क्षेत्र तेईस हजार तीन सौ वर्ग किलोमीटर है। किसका? कच्छ के रण का। अब कच्छ की खाड़ी, तो कच्छ की खाड़ी कहाँ पर है? तो कच्छ की खाड़ी है, यह भी गुजरात के कच्छ जिला और जामनगर जिले के मध्य में स्थित है। ये गुजरात है ये वाला एरिया, तो ये गुजरात के ये पानी वाला एरिया है। तो कहाँ पर है ये? ये जामनगर और कच्छ डिस्ट्रिक्ट में। इसके पश्चिम में अरब महासागर स्थित है, अरब सागर। वैसे यह खाड़ी जो ये कच्छ की खाड़ी है वो अरब सागर का ही एक हिस्सा है। ये अरब सागर है और इसी का ये हिस्सा है। अब हम बात करते हैं खंबात की खाड़ी, Gulf ऑफ खंबात। तो khambhat ki khaadi है, ये कहाँ पर है? तो ये यहाँ है। तो khambhat ki khaadi, इसका पूर्व का नाम क्या है? कई बार पूछा जाता है, तो पूर्व का नाम इसका कैम्बे की खाड़ी के नाम से इसे जाना जाता है। यह अरब सागर में एक तिकोनी आकृति की खाड़ी है। ये ये तिकोनी हो गई, ऐसे तीन कोण हो गए, इधर से इधर ऐसे ये फैला हुआ है, तो ये क्या हुआ है? तिकोनी खाड़ी हो गई।
यह दक्षिण और से अरब सागर में खुलती है। दक्षिण इधर को दक्षिण की तरफ कैसे है, ये अरब ये है तो दक्षिण में अरब सागर की तरफ खुलती है ये। और गुजरात के सागर तट, मुंबई और काठियावाड़ प्रायद्वीप में यह स्थित है। तो ये एरिया है, ये यहाँ पर स्थित है और यह इसको दो भागों में बांटती है, पूर्व और पश्चिम भाग, दो भागों में इसको बांट देती है। अब हम बात करते हैं मन्नार की खाड़ी की। तो मन्नार की खाड़ी है या उथले पानी, उथले पानी का मतलब जहाँ कम पानी है, उथले पानी की खाड़ी है जो हिंद महासागर में लक्षद्वीप सागर के एक भाग का निर्माण करती है। ये हिंद महासागर, ये यहाँ पर ये हिंद महासागर है, इसमें इसका एक निर्माण करती है। खाड़ी भारत के दक्षिण पूर्वी और श्रीलंका के पश्चिमी तट, ये श्रीलंका ये वाला एरिया है, ये क्या है, ये श्रीलंका है, इसका पश्चिमी तट के बीच में ये स्थित है। तो भारत के दक्षिणी पूर्वी ये वाला एरिया है, ये भारत का है और ये श्रीलंका का है। तो इसके दक्षिण यहाँ पर ये मन्नार की खाड़ी है। अब हम पाक जल डमरू मध्य, तो पाक जल डमरू मध्य है, ये भी यहाँ पर स्थित है, ये ये वाला पाक जल डमरू मध्य है। तो यह भारत के तमिलनाडु, ये भारत का तमिलनाडु है ये, और ये क्या है, ये श्रीलंका के उत्तरी भाग के बीच स्थित है। ये बंगाल की खाड़ी को पूर्वोत्तर में पाक खाड़ी और दक्षिण पश्चिम में मन्नार की खाड़ी, ये दक्षिण पश्चिम में मन्नार की खाड़ी से जोड़ता है। इसका नाम रॉबर्ट पाक, जो ब्रिटिश राज में मद्रास प्रेसिडेंसी का गवर्नर था, उसके नाम पर इसका नाम क्या रखा गया, पाक जल डमरू मध्य रखा गया था। तो ये जो मैप है ये बहुत ही इम्पोर्टेंट है, इसमें से एग्जाम में ज़रूर पूछा जाएगा। आशा है यह वीडियो आपके लिए बहुत ही उपयोगी सिद्ध होगा। Thank you for watching my video. Have a nice day.